हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. Dear, आज का भी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ ये है रेत की भविष्यवाणी आपके पार्टनर की इस रिश्ते को लेकर उनकी डीप थिंकिंग, डीप इमोशंस और बहुत सच्ची, बहुत गहरी भावनाएँ आपके लिए। तो ये है रेत की भविष्यवाणी और ये होगी टाइमलेस रीडिंग। जब भी आपके सामने ये वीडियो आ रहा है, इस वीडियो को आप देख सकते हो, एनर्जी आपसे रेजोनेट होगी। तो कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं। तो चलिए मैं रेत की भविष्यवाणी स्टार्ट करना चाहूँगी। उससे पहले मैं एक कार्ड लेना चाहूँगी। आपके पार्टनर की डीप फीलिंग्स आपके लिए क्या है इस रिश्ते को लेकर। तो चलिए रिलैक्स हो जाइए और उनके बारे में सोचिए, उनका नाम लीजिए, उनके सरनेम को, उनके लेटर्स को, उनके फ़ोटोज़ को, जो भी सोचना है आप उनके बारे में ही सोचिए, ठीक है। हम्म। तो देखती हूँ उनकी डीप फीलिंग्स, टाइमलेस रीडिंग होगी। जब भी सामने आ रही है ये वीडियो आप देख सकते हो। रेत की भविष्यवाणी, उनकी डीप फीलिंग्स इस रिश्ते को लेकर, द हैंडमैन इस रिश्ते को लेकर एंजल्स प्लीज गाइड करें। Okay, the hangman, seven of swords, ठीक है। बॉटम द डेक से आया है एस ऑफ पेंटिकल्स, स्ट्रेंथ। तो आप देख रहे हो कार्ड से क्या है। <clears throat> हम्म, कैप्रिकॉर्न टॉरस है, लिब्रा एक्वेरियस जेमिनाई की एनर्जी स्ट्रांग है, ठीक है। तो चलिए देखती हूँ कुछ व्यूअर्स चीज़ें जो हो रही है ना आप लोग के साथ, जिस वजह से झूठ, सच, फरेब, धोखे, चीटिंग, जिस वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पे दोनों ही इस रिश्ते में उलझे हुए हो, ठीक है। इस तरह की वाइब्रेशन मुझे दिख रही है। तो चलिए पहले ओम चैंटिंग, पीस और शांति बैलेंस के लिए, स्ट्रेंथ के लिए, पावर के लिए, इंट्यूशन पावर स्ट्रॉन्ग करने के लिए, खुद को हील करने के लिए <clears throat> और डिवाइन से कनेक्ट करने के लिए, पॉजिटिविटी के लिए, ग्रोथ के लिए, सक्सेस के लिए, हेल्थ वेल्थ के लिए ओम चैंटिंग जरूर करें और ओम नमः शिवाय का जाप जरूर करें। चलिए स्वास्तिक, सुख शांति समृद्धि के लिए, तरक्की के लिए, बरकत के लिए, घर को, फैमिली को प्रोटेक्शन देने के लिए, मान सम्मान के लिए, यश के लिए और चारों दिशाओं से आपकी तरफ पॉजिटिविटी आपके और आपकी फैमिली में जितने सारे <clears throat> पॉजिटिविटी होती है हम सब के लाइफ में आती है स्वास्तिक से, ठीक है। तो चलिए <clears throat> देखती हूँ deep emotions, deep feelings, all archangel Divya Shakti guide करें।
देखिए, दोनों में गलतफहमियां हैं, ठीक है। सबसे पहले बात, बहुत सारे व्यूअर्स थोड़ा सा आप अपने गुस्से पर थोड़ा सा कंट्रोल करेंगे, ठीक है। देखिए, रीजंस कोई भी हो, डाउट हो, शक हो, रिश्ते में इनबैलेंस ज़रूर चल रहा है। और ये झूठ, धोखे, cheating, legal issue, ego issue, family issue या ऑप्शन इशू, यहाँ पे इस वजह से आप दोनों के रिश्ते में अभी भी प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, जहाँ बहुत सारे व्यूअर्स आप या आपके पर्सन को स्ट्रेस भी हो रहा है। ईगो इशू बहुत आ रहे हैं, फाइटिंग एनर्जी या लीगल इशू। हम्म टेंशन तो दिख रहा है, या फिर व्यूअर्स आप किसी गोल्स को लेकर, कुछ पर्पस को लेकर या अपने पार्टनर को लेकर कुछ व्यूअर्स आप परेशान दिख रहे हो। कहीं ना कहीं कुछ व्यूअर्स की भी वाइब्रेशन है कि आप कंफ्यूज रह रहे हो, किसी चीज से बहुत स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट दिख रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट दिख रहा है आपको, या आपके पर्सन से हो सकता है या वजह कोई और हो सकती है, या शक, डाउट, धोखे, पास्ट, किसी भी बात को लेकर एक बहुत स्ट्रांग उसी के पीछे भाग रहे हो, उसी के पीछे भाग रहे हो, जहां एक अटैचमेंट है जो आप उससे निकल नहीं पा रहे हो, और ये चीज मुझे ठीक बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही है। कुछ व्यूअर्स यहाँ पे आपको मेंटली फिजिकली भी अपने ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है। हम्म। देखिए, यहाँ पे आपके पर्सन बहुत मिस करते हैं, मुझे लग रहा है बहुत सारे व्यूअर्स आप लोग में बातचीत तो होती है, खुलकर बातें नहीं होती, यानी कि खुलकर कम्युनिकेशन नहीं हो पाती है। आपके पार्टनर के ऊपर फैमिली प्रेशर स्ट्रांग मैं देख पा रही हूँ। फ्यूचर को लेकर जरूर सोचते हैं, क्योंकि ऐसा उन्हें जो फील होता है वो वो खुशी जो आप देते हो वो कहीं ना कहीं फ्यूचर में ये बहुत अपने आप को कहा ना जाए बहुत भाग्यशाली समझेंगे। कहने का मतलब बहुत खुश रहेंगे आपके साथ। अगर ये इनके ऊपर प्रेशर है फैमिली का और किसी तरह का दबाव जो है, ये फ्यूचर को लेकर आपके बारे में सोच रहे हैं, उन्हें आप खुशी देते हो, लेकिन भ्रमित, डाउट, शक, धोखे और चीटिंग, ये वाली जो वाइब्रेशन है वो डाउट मतलब भ्रमित करती है दोनों को। मतलब आप दोनों के रिलेशनशिप में भ्रम वाली एनर्जी बहुत है, शक, डाउट, धोखे, क्योंकि सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, जिस वजह से आप लोग बार बार इस रिलेशनशिप में आकर अटक जाते हो, स्टक हो जाते हो।
इन्हें बहुत कभी कभी दर्द होता है, ठीक है? ये फ्लर्टिंग नेचर के हो सकते हैं, इनके लाइफ में बहुत सारे दोस्त हैं जहाँ ये फ्लर्ट भी करते हैं, लेकिन ये कहते हैं प्यार वो सिर्फ़ आपसे करते हैं। कभी कभी इनके दिमाग में भी गुस्से से ना ये बहुत कुछ बोल जाते हैं जहाँ ये ईगो से डील करते हैं। ये कैप्रिकॉन टॉरस वर्गो की एनर्जी स्ट्रांग है, लिब्रा एक्रिस जेमिनाई की एनर्जी है और यहाँ पे पाइसेस कैंसर स्कॉर्पियो की एनर्जी है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी है, थ्री ऑफ़ वॉन्ड्स की एनर्जी, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी है। देखिए ये पर्सन मुझे लग रहा है कि ये हर बार आपसे बात करते हैं तो गुस्से से या आप लोग में फाइट हो जाती है, क्योंकि कुछ ना कुछ ये क्यों हो रहा है, शक, डाउट और धोखे, क्योंकि यहाँ सेवन ऑफ़ सोर्ड्स की एनर्जी है। लेकिन ये पर्सन जो भी हैं आप पर निगाहें तो रखते हैं, कभी कभी काफी अपने आप पे कंट्रोल करते हैं, अपने इमोशंस को काफी कंट्रोल करते हैं, ठीक है। लेकिन उनको लगता है कि गुस्से में जब भी आपको ये कुछ कह जाते हैं तो ये खुद को भी हट करते हैं और उन्हें लगता है कि मेरा प्यार है, मैंने ऐसा क्यों किया, मैंने ऐसा दिल क्यों दुखाया, मैं क्या करूँ और कैसे तुम्हें समझाऊं। क्योंकि इनके मन में होता है जब आपके साथ गुस्सा करते हैं, फाइट करते हैं, चाहे किसी और के साथ ये बात भी करते हैं, फ्लर्ट भी करते हैं, तो उन्हें आपकी याद आ जाती है कि आप उनके सच्चे प्यार हो, आपके साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। लेकिन क्या करें, कभी-कभी कंट्रोल करने के लिए दिखावा भी करना पड़ता है। तो ये पर्सन खामोश हो जाते हैं और डीपली आपके बारे में सोचना शुरू करते हैं। अंदर से वो मतलब मतलब होता है ना, अंदर से घुटते रहते हैं, घुटन वाली एनर्जी होती है। <clears throat> देखिए कुछ आपके पार्टनर को फैमिली से प्रॉब्लम्स हो रही है, पेरेंट्स से प्रॉब्लम्स हो रही है, कुछ इनके करियर से लेकर ऑफिस में भी कुछ बातें हो रही हैं, ठीक है। तो कुछ ना कुछ इनके साथ ऐसी घटनाएँ घटित होती रहती है, कुछ के लिए लीगल इशू है, ठीक है। हो सकता है कि आपके पार्टनर इस वक्त किसी तरह के कोर्ट कचहरी के मामले में भी ये आप या आपके पर्सन कोर्ट कचहरी के मामले में भी मुझे लग रहा है कि आप लोग में, आपके बीच में कुछ हो रहा है या फिर उनके लाइफ में कुछ हो रहा है, जो यहाँ पे मुझे जजमेंट और इसका जस्टिस की एनर्जी दिख रही है। कुछ कागजात, क्योंकि यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, तो मैं यहाँ कहना चाहूंगी कि व्यूअर्स जी आपको अवेयर करना चाहूंगी कि कोई कागजात पे अगर आपको सिग्नेचर करना पड़ रहा है और आप जज हो, वकील हो, किसी से भी मिल रहे हो कोर्ट कचहरी के मामले में, तो आप या आपके पर्सन को ना यहाँ पे सोच समझकर सिग्नेचर करने की ज़रूरत है। पूरी तरह जानकारी लेने के बाद ही पेपर पे साइन करना है। तो सिग्नेचर करने से पहले, साइन करने से पहले पूरे पेपर को देखना है और सोच समझकर डिसीजन लेना है। ये आपके साथ हो सकता है या फिर आपके पर्सन के साथ हो सकता है।
यहाँ पे इमोशंस को, गुस्से को कंट्रोल करने की ज़रूरत है, जो कि आपके पार्टनर का कभी गुस्सा, कभी ईगो, कभी मूड स्विंग्स। अब आप उनसे बहुत सारे सवाल जवाब करने लगे हो, ठीक है? तो यहाँ पे है कि दोनों को ही कहना चाहूँगी, दोनों की एनर्जी में है कि थोड़ा सा आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल करें, थोड़ा भ्रमित ना रहें। और सबसे बड़ी बात कि आपके पार्टनर ईगो गुस्सा दिखाते हैं तो यहाँ पे आपको खुद को बैलेंस करने की ज़रूरत है, ठीक है? क्योंकि यहाँ पे आपको अपना कर्म करना है, ठीक है? यहाँ पे आप जितना अपने ऊपर फोकस करेंगे उतना ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। कुछ व्यूअर्स आपके लाइफ में भी परेशानी दिख रही है। देखिए, कभी-कभी इस पर्सन को ऐसा लगता है कि इस प्रॉब्लम से शायद हमें दूर जाना ही अच्छा होगा, या फिर मैं मजबूर हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता, अगर मेरा साथ देना है तो तुम्हें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है? तो मिलन तो होगा, ठीक है? देखिए, बहुत व्यूअर्स इस फरवरी के माह में बहुत लोगों का मिलन हो रहा है, ठीक है? लेकिन इस बीच इस पर्सन को अचानक लगेगा कि जैसे मैंने सब कुछ खो दिया। कुछ देर के बाद ये पर्सन को ऐसा लगेगा कि मैं सब कुछ छोड़ देता हूँ, मूव ऑन कर देता हूँ। ये मेल और फीमेल दोनों हो सकते हैं आपके पार्टनर, चाहे हस्बैंड हो, वाइफ हो, क्रश हो, लवर हो, सोलमेट हो, ट्विन हो, जो भी जिनसे भी आप प्यार करते हो। थोड़ी देर के बाद इनके अंदर गुस्सा भी आएगा, मूड स्विंग्स भी होगा, लेकिन आपके के साथ मिलने की चाह बढ़ेगी, क्योंकि अचानक से इन्हें लगेगा कि जैसे आपको उन्होंने खो दिया। देखिए, इनके मन में अभी भी बहुत सारे उतार चढ़ाव, लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे ब्लेसिंग्स अट्रैक्ट कर रहे हो। बहुत व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके तरफ ट्रैवल कर रहे हैं, बात करने वाले हैं, ऐसी वाइब्रेशन है, उनका दिल नहीं लग रहा है, लेकिन कसम कस है कि मैं क्या करूं, उनको एहसास होगा और होने लगेगा, ठीक है? मिलने की चाहत बढ़ेगी, लेकिन बेबस वाली एनर्जी, बेबस कि मैं क्या करूं। कभी-कभी इन्हें मूव ऑन करने का भी दिल करेगा, प्रॉब्लम्स बहुत होगी, मजबूरी होगी, डर होगा, खोने का डर होगा और मिलने की चाह बढ़ेगी। तो इस फरवरी के महीने में मुझे लग रहा है व्यूअर जी बहुत लोग की यूनियन और ब्लेसिंग्स आ रही है, ट्रैवल भी दिख रहा है। देखिए व्यूअर्स, आप बहुत कोशिश करते हो, देखिए आपके चेहरे पे हमेशा उनके सामने मुस्कुराहट रहती है, आंसू को निकालते जरूर हो लेकिन घुटन के साथ उन्हें छुपाते भी हो, लेकिन आप हर कोशिश करते हो कॉम्प्रोमाइज, ठीक है, शांति वातावरण आपको अच्छा लगता है, लेकिन जब आपका गुस्सा बढ़ता है तो आप खुद को ट्रिगर करते हो और उनको उनके साथ भी आपकी फाइटिंग हो जाती है, क्योंकि आपने सहा है, पेशेंस रखा है कब तक, ये आपके अंदर भी ऐसा रहता है। तो आप बैलेंस करना जानते हो, बैलेंस करते भी हो, बहुत डीप सोचते हो इस रिश्ते को लेकर, प्यार भी आप उतना ही करते हो, लेकिन कभी-कभी आपके अंदर भी वो पेशेंस खत्म हो जाता है, ठीक है।
देखिए, मुझे बहुत सारे व्यूअर्स आपकी एनर्जी में एक पॉजिटिव वाइब्रेशन होती है। कुछ लोग हैं जो यहाँ पे जिस तरह आपका बात करने का अंदाज है ना, कुछ लोग हैं जो आपको पसंद करते हैं, ठीक है। कोई इमोशंस भरा आपको कप ऑफर करना चाहते हैं, पाइसेस कैंसर स्कॉर्पियो की एनर्जी है, तो कोई है जो आपको इमोशंस भरा कप ऑफर करना चाहते हैं, दिल खोलकर मुस्कुराकर अपने दिल की बात कहना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि आप जिंदा दिल इंसान हो। ये कोई और भी हो सकते हैं जो इस नज़र से आपको देख रहे हैं। आप बहुत हंसमुख हो, जिंदा दिल इंसान हो, लेकिन कभी-कभी आप इतने सीरियस मूड में रहते हो कि सामने वाला बंदा भी डर जाता है या डर जाती है आपसे बात करने का। ये कोई और भी हो सकते हैं आपके पार्टनर के अलावे भी। देखिए, बहुत सारे व्यूअर्स आप खुलकर जीना चाहते हो, लेकिन इस पर्सन की वजह से कहीं ना कहीं ना आप किसी से अच्छे से दोस्ती कर पा रहे हो, ना अपनी ज़िंदगी में किसी को एक्सेप्ट कर पा रहे हो। खुलकर जीना चाहते हो, लेकिन कहीं ना कहीं कभी-कभी आपकी मुस्कुराहट भी खो जाती है। देखिए, कभी-कभी होता है कि आपके नेचर, आपके स्वभाव को ना कोई समझ नहीं पाता है, ठीक है। कभी-कभी हो जाता है सामने वाला इंसान कुछ बात करना चाहता है लेकिन आपको कुछ और समझ जाता है। तो कभी-कभी सामने वाला बंदा या बंदी जो भी आपसे बात करना भी चाहता है, प्रपोज भी करना चाहता है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है या हो जाती हैं। लेकिन आपकी दिली इच्छा है खुलकर जीना, खुलकर बात करना, तो आपके साथ ऐसा नहीं हो रहा है। तो देखिए, यहाँ पे इनके डीप इमोशंस बहुत है आपके लिए, लेकिन कभी-कभी इनके मन में जो गुस्सा, डाउट, भ्रमित जो एनर्जी हो जाती है ना, उस पर कभी-कभी आप पे ये डाउट करने लगते हैं, आपको स्पाइक करने लगते हैं। लेट नाइट उठकर ये आपको स्पाइक करते हैं कि आप क्या कर रहे हो, किसी से बात तो नहीं कर रहे हो, या अगर सोशल मीडिया पे हो वहां भी आपको ढूंढते हैं, किसी फ्रेंड से भी ये हेल्प लेते हैं, आपकी जानकारी लेते हैं। लेकिन हो सकता है ये बात भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन इनके अंदर दर्द है, तन्हाई है, क्योंकि इनके अंदर गुस्सा भी है। कुछ व्यूअर्स आप बदले बदले से दिख रहे हो, आपको ऐसा लगता है कि वो बंदा या बंदी मुझे धोखा दे रहा है या धोखा दे रही है, तो इस वजह से वो अभी स्टक हो जा रहे हैं, लेकिन अभी भी इमोशंस हैं, वो आपकी मुस्कुराहट पे ही जीते हैं। आपके फाइट करने से कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि आप फाइट करते हो तो आप अपने हो। फाइट करने से गुस्से में ये कुछ कह जाते हैं, लेकिन अकेले में, तन्हाई में वो बातें याद कर कर हंसते भी हैं और रोते भी हैं। देखिए, उनके मन में है, चाहे कुछ भी हो, ये शो नहीं कर रहे हैं। आप या आपके पर्सन दोनों में से किसी का एक का एनर्जी है कि मेरा प्यार सच्चा है और मैं शो नहीं करूंगा, मैं दिखावा नहीं करूंगा या दिखावा नहीं करूंगी, ये सच्चा प्यार है, जो मेरा है वो मेरा रहेगा। तो देखिए, इस रिलेशनशिप में प्यार दोनों का ही है, लेकिन यहाँ भ्रमित, डाउट, गलतफहमी की वजह से आप दोनों कहीं ना कहीं मेंटली बहुत ज्यादा स्ट्रेस भी लेते हो। हाँ, यहाँ पे फैमिली प्रेशर दिख रहा है, फैमिली प्रेशर है।
ये बात है कि उन पर डाउट ना करें, उन पर शक ना करें, पहले उनको समझें। बहुत सारे व्यूअर्स यहाँ पे आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपको डर और घबराहट भी होती है, तो आपको यहाँ पे खुद पर वर्क करने की जरूरत है, ठीक है। आप अच्छी नींद लें। तो देखिए इनकी डीप फीलिंग्स है, प्रॉब्लम्स है, लेकिन सबसे बड़ी बात कभी-कभी ये मजबूर हो जा रहे हैं। प्रॉब्लम्स है लेकिन खोने का डर है, लेकिन मिलन होगा ये इतना तय है, ऐसा वो आपको कहना चाहते हैं। कहना चाहते हैं ये मेरा सच्चा प्यार है। देखिए ऐसा नहीं कि इनके लाइफ में ऑप्शन नहीं है, इनके लाइफ में दो चॉइस नहीं है, हो सकता है, लेकिन यहाँ पे फिर भी ये कह रहे हैं कि आप उनके सच्चे प्यार हो। कुछ वर्ष आपके पार्टनर अपने पेरेंट्स से, फैमिली से बात रख रहे हैं और ये आपसे आगे फ्यूचर की प्लानिंग भी कर रहे हैं। ये पेरेंट्स से या फैमिली से किसी से आपको लेकर बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ आप उन पे भी डाउट करते हो, जहाँ आपका दिलो दिमाग एनर्जी जो है वो भ्रमित हो जाता है और ट्रिगर करता है, तो आप उनसे फाइट करते हो। इस फाइट की वजह से ये आपको ब्लॉक करते हैं और चुप खामोश हो जाते हैं और ये आपको लगातार स्पाई करते हैं। उन्हें बुरा लगता है जब आप उन पर इतना शक करते हो, तो आपका जानबूझकर ये दिल दुखाना नहीं चाहते, वो आपसे प्यार करते हैं। ये कहना चाहते ये दिखावा नहीं है, ये खामोशी के पीछे बहुत सच्चा प्यार है। तुम मेरे सांसों में हैं, तुम मेरे सांसों में हो। थोड़ा ये बेबस है, प्यार है, लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स ट्रैवल की एनर्जी है, कॉल मैसेज की एनर्जी है, ब्लेसिंग्स की एनर्जी है, रीयूनियन की एनर्जी है, ये चांसेस हैं। लेकिन बीच बीच में आपको स्पाई करना, आपका इंतजार करना, आप उनको नहीं मना रहे हो, उनके तरफ स्टैंड नहीं ले रहे हो, उनसे आप मिलने नहीं जा रहे हो, तो कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके ही इंतजार कर रहे हैं। तो कॉल, मैसेज, टेक्स्ट या वीडियो कॉल या ट्रैवल की एनर्जी है, रीयूनियन की एनर्जी है, ठीक है। कुछ gift, shopping, three of cups की एनर्जी है, तो यहाँ पे कुछ gift, shopping, dressing, dressing sense किसी का चेंज हो रहा है, यहाँ पे किसी का ड्रेसिंग सेंस चेंज हो रहा है, यहाँ पे आपके आपके पर्सन का। मिलने से पहले कुछ तो तैयारियाँ हो रही है, शॉपिंग हो रही है, गिफ्ट दान प्रदान हो रहा है, ठीक है। तो ये आप दोनों रिलेशनशिप की जो सच्चाई है वो यही है। लेकिन हाँ, ये चीज है कि आपको इंतजार करना होगा, ऐसा वो कहना चाहते हैं। कभी-कभी गुस्से में ये मूव ऑन करना चाहते हैं बट कर नहीं पाते हैं, ठीक है। तो ये है रेत की भविष्यवाणी, आपके पार्टनर की डीप फीलिंग्स, ठीक है। तो देख सकते हो ऑफर होने वाले कार्ड भी निकले। देखिए झूठ, फरेब, धोखे, हाँ अगर आप किसी पेपर पर कुछ भी देख रहे हो, कोर्ट कचहरी के मामले हो, कहीं भी आप सिग्नेचर कर रहे हो, तो बहुत सोच समझ कर कीजिएगा। धोखे, चीटिंग, द हैंडमैन की एनर्जी, ये सब सेवन सोर्स की एनर्जी से निकलिए। ऑफर करना चाहते हैं, अपनी पावर में आना चाहते हैं, तो पहले नेक्स्ट एक्शन इससे ही निकाल लेती हूँ, कार्ड से निकालती हूँ। जस्ट प्लीज गाइड करें नेक्स्ट एक्शन। नेक्स्ट एक्शन याद रखिएगा, ये कलेक्टिव रीडिंग है और जनरल रीडिंग जनरल रीडिंग है तो याद रखिएगा, टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आपके सामने आ रहा है आपको पता चल जाएगा, उनकी एनर्जी फील हो जाएगी। नेक्स्ट एक्शन, एंजल्स प्लीज गाइड करें। नेक्स्ट एक्शन, नाइट ऑफ आ रहे हैं वो आने, हाँ आपके पर्सन आना चाह रहे हैं लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम्स है, ठीक है, आप देख सकते हो। लेकिन रीयूनियन के चांसेस बहुत जल्द दिखाई दे रहे हैं। टेन नंबर इंपॉर्टेंट है, नाइन नंबर इंपॉर्टेंट है, लेकिन इस वक्त मूड स्विंग्स वाली एनर्जी है, लेकिन बहुत जल्द आपकी मुलाकात भी होने वाली है। मैनिफेस्टेशन चल रहा है व्यूअर जी, ठीक है। तो इस वक्त थोड़ा सा ये पर्सन परेशान दिख रहे हैं, लेकिन वो आ रहे हैं, ठीक है। टेन नंबर और नाइन नंबर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो यह है रेत की भविष्यवाणी, आपके पार्टनर की एनर्जी, उनकी डीप फीलिंग्स, इस रिलेशनशिप की सच्चाई, थोड़ा पेशेंस, थोड़ा वेट, तब जाकर आपको मिलेगा रिजल्ट। थोड़ा अच्छे सोचे, गुस्से पे काबू रखें, कभी-कभी ईगो आ जा रहा है तो ईगो को कंट्रोल करें, स्टक एनर्जी से बाहर निकले और सोच समझ कर कोई डिसीजन लें। धोखे से बचें, चीटिंग से बचें। कोई भी किसी तरह का पेपर अगर सिग्नेचर आपके साथ भी हो रहा है ऑफिस में कहीं भी, तो प्लीज सोच समझ कर आप डिसीजन लें, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, God bless you.